सबी का स्वागत है आपके ही अपने YouTube चैनल टेकनीकल माच्साम में साथ यो इस वीडियो में हम 25 से 30 अक्टूर की कार्योजना देखेंगे साथ के साथ डायरी की कार्योजना और ये भी देखेंगे कि इस कार्योजना से प्रेणना तालिका में आपको कैसे और क्या वरना है सबसे पहले मैं आपको समर्द मोडूल दिखा देता हूँ ये क्लास एक का समर्द मोडूल है और यहाँ पर पहले कालांस की कार्योजना में है अनकूल बातावरण बनाने के लिए मौखिक खेल गतिविदी कहानी पर कारे सहेज एक पाठ वार है और दूसरे कालांस में दोनी चेतना पर कारे 5-10 मिनट डवर्ड की पहँचान पर कारे करें बच्चों को कलरव से पेज 27 तथा कारे पुस्तिका के पेज 29 से डूड कर डवर्ड की पहँचान कराएं तो मैं अब अपनी कार्योजना बताता हूँ जो मैंने कार्योजना तयार करी है अब ये देखे 25 सक्टूर को ये क्लास 1 और 2 के लिए है अब ये देखे 25 सक्टूर में गतिविदी आयना आयना तो वहाँ पर है कोई भी आप मौके खेल गतिविदी करा सकते हैं तो हम ये स्कूल रेडिनेस की कार्योजना से गतिविदी ले रहे हैं आयना आयना और कहानी जूला जो पार्ट बारे है सहेज एक से ये कहानी है जूला यहाँ पर लिंक दिया हुआ है आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो कहानी देख पाएंगे दूसरा है बर्ड पहँचान पर कार्या तो यहाँ पर डवर्ड पर कार्या हमने लिया है अब हम देखते हैं गड़ित की कार्योजना कैसे तयार करिए हमने अब यहाँ पर देखिए गड़ित का टॉपिक है सुन्ने की अवदाराना इस पर हमें तीन दिन काम करना है तो पिछले सब्ता की कार्योजना आप देखोगे तो दो दिन हम सुन्ने की अवधार्णा पर कार्य कर चुके हैं और तीसरे दिन हम इस सब्ता में कार्य करेंगे तो यहां पर देखें कार्य पुस्तिका में लिखा हुआ है C153 आधार सिला क्रियान वें संदर्श का C233 तो C233 का मतलब है पेज नंबर 33 पर जो सिच्छड योजना दे रखी है आपको उसका प्रयोग करना है अब यह देखें हमने यहां पर लिखा है सून्ने की अवधार्णा की समझ लिखने की समझ बनानी है हमें गतिविदी जीरो गडित का हीरो अभ्यास योजना 18 आप इस प गतिविदी सून्न की अवधार्णा को समझना लिखने की समझ अधिकम प्रतिफल M103 तो यहां पर आपको गतिविदी में बताया कि इस तरीके से आपको गतिविदी करानी है सिच्छक को गतिविदी के चल्ड इसपष्ट करेगा सभी बच्चे घेरे में चलना प्रारम करे काईश जीरो गडित का हीरो कहते हुए चलेंगे तो आप इस तरीके से गतिविदी आप कराइंगे अब दूसरे कालांस में सुन्ने की अवधार्णा की समझ अभ्यास योजना सत्रे तो आप यहां पर क्लिक करेंगे अभ्यास योजना पर तो आप देखेंगे किस तरीके से बच्चों को दिखा सकते हैं और यहां से बच्चों को सून्य के बारे में अभ्यास करा सकते हैं उन पेड़ों पर घेरा करो जिन पर सून्य सेव हैं और नीचे सून्य को पहचान कर एक रेखा में मिलाओ तो आप यह बोर्ड पर बना सकते हैं और बच्चों से इस खेल को आपको दिखा दी है अब हम 26 सक्टूर की कार्योजना अब देखिए यहां पर जो पोश्टर है CMC 07 तो जब आप सासन से जो में प्रिंट रिच मैटेरियल मिला है तो उसमें आपको यह पोश्टर मिलेगा CMC 07 तो इसकी हेल्प से आप आप बच्चों को कारे करवा सकते हैं सुन्य की अवदराना बच्चों को समझा सकते हैं अब हम देखते हैं 26 सक्टूर की कार्योजना और उससे पहले हम यह देख लेते हैं कि प्रेणना तालिका हमें कैसे वरनी है तो आप क्लास एक की प्रेणना तालिका में जो गड़ित की तालिका है उसमें देखेंगे नौवे नमबर की दक्षता है बच्चे वाज़े की अवधाना की को समझ सकें तो यहां पर क्या होगा कि जैसे आपने तीन दिन इसंपर कारे किया वाज़े तो आप बच्चों का समझ गया होगे कौन से बच्चे समझ पाए हैंHappy से बच्चे नहीं समझ पाए हैं अब जिन बच्चों ने समझ लिया है तो आप जहां student 123 लिखा हुआ है यहां पर आप बच्चों के नाम लिखेंगे और जिन बच्चों सून की अवदाना को नहीं समझ रहे हैं नहीं लिख पा रहे हैं उनके कॉलम आप खाली छोड़ देंगे उनके साथ आप अलग से कार्य करेंगे और जिस तारीख में बच्चे सून की अवदाना को समझ पाएंगे वह डेट आप वहां पर लिखेंगे अब हम देखते हैं 26 सक् पाट आपको पढ़ाना है किस पाट के चित्रों पर आपको चर्चा करनी है तो यह देखें कलरव से हमने रसोई पाट लिया हुआ है बढ़ पहचान पर कार्या आपको करना है धह पर यहां पर कलरव पेज 27 और कार्य पुस्तिका पेज 28 के अनुसार आपको बच्चों को का अरे कराना है कारय योजना पर आप कलिक करेंगे तो यहां से देख पाएंगे bis Aos whenma किस तरीके से आपको इस सिच्छड योजना से पढ़ाना है यहां पर देखे पाटे पुस्तक C168 इसका मतलब यह है क्लास एक की पुस्तक से आपको पेज संख्या 68 के अनुसार पढ़ाना है कारे पुस्तिका C166, 61 कारे पुस्तिका के पेज 60 और 61 के अनुसार आपको पढ़ाना है इसी तरीके से दूसरा कालांस है तो एक कालांस में आपको अबदाराना का निर्मार करना है और दूसरे कालांस में आपको बच्चों को अभ्यास कराना है तो दोनों कालांस में आपको सेम कारे करना है एक में आप बच्चों को समझाएंगे और दूसरे कालांस में उसी का आप अभ्यास कारे कराएंगे अब हम देखते हैं कलास थर्ड के 25 सक्टूर की कार्योजना देखते हैं कहानी है भालू की चाला की इस कहानी के हमें चित्रों पर चर्चा करनी है पहले दिन आप चित्रों पर चर्चा करेंगे दूसरे दिन बच्चों को कहानी सुनाएंगे और फिर बच्चों से कहानी सुने लिंक पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए जो सासन की तरफ से हमें अभ्यास कुस्तिकाई मिली है उसके पर 20 पर आपको कारे करना है उक की मात्रा लगाकर लिखो और पढ़ो तो आप इस कारे को करा सकते हैं बोर्ड पर आप ग्रेड बना देंगे ये सब्द लिख देंगे बच्चों को इन सब्दां को पढ़वाएंगे तो आप इस तरीके से पाट 20 के अनुसार आपको कारे कराना है आप इसको देख लें इस तरीके से आपको कारे कराना है तो ये अभ्यास कारे है इस अभ्यास कारे को आपको कराना है और ये अभ्यास कारे जो सासन की तरफ से अभ्यास पुस्तिकाई मिली है उसके अनुसार ये कारे है अब देखते हैं सब्द पठन सहज 1 से पेज 3, 4 और 5 पंक्ति आपको पढ़ानी है, कार्योजना पर आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पेज 3 और 4 आपको यहाँ से मिल जाएगा, और आप बड़ी आसानी से यहाँ से बच्चों से पढ़वा सकते हैं, इन सब्दों को आप बोर्ड पर लिख ल सिच्चड योजना 55, पाटे पुस्तक C171, वर कार्ड संख्या चार्ट, संख्या डॉट्स कार्ड, पोश्टर CMC09, कालांस तो में संख्या पेटर्न की समझ और उसे आगे बढ़ाना, सिच्चड योजना 55, तो आपको इसी तरीके से कार्योजना मिल जाएगी, कच्छा 5 त की, इसी कार्योजना से हम सिच्चक डाइरी वर रहे हैं, इसी कार्योजना से आप अपनी क्लास में पढ़ाएंगे, साथियो आपको हमारा प्रयास पसंद आया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, जिससे और भी सिच्चक कारे करें मिले।